नमस्कार दोस्तों, सेकंड लेसन के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है the portrait of a lady. और इस लेसन के आज जो आपके राइटर हैं वो हैं खुशवंत सिंह। बहुत ही अच्छा लेसन है, तो वीडियो यदि आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें। तो आइए शुरू करते हैं, खुशवंत सिंह क्या कहते हैं। माई ग्रैंड मदर, मेरी दादी माँ, लाइक एवरीबडीज ग्रैंड मदर, प्रत्येक व्यक्ति की दादी माँ के समान, वाज एन ओल्ड वुमन, एक बूढ़ी औरत थी। जैसे कि हर व्यक्ति की दादी बूढ़ी होती है, खुशवंत सिंह की दादी भी बूढ़ी थी। शी हैड बीन ओल्ड, वो बूढ़ी थी, एंड रिंकल्ड, और उस उनके शरीर पर झुर्रियाँ पड़ी हुई थी। फॉर द ट्वेंटी ईयर्स, पिछले बीस सालों से, that I had known her, जितने दिनों से मैंने अपनी दादी को जाना है। तो लेखक पिछले बीस सालों से दादी माँ को ऐसा ही देख रहा है, बूढ़ा ही, और दादी के चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ी हुई हैं। पीपल सेड, लोग कहते हैं, that she had once been, कि वो कभी यंग जवान थी, एंड प्रेटी और सुंदर थी। लोग लेखक को कहते हैं कि कभी तुम्हारी दादी सुंदर थी और जवान भी थी। And had even had a husband, और दादी के एक पति भी था। But that was hard to believe, लेकिन उन बातों पर यकीन करना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। तो लोग लेखक को कहते हैं कि तुम्हारी दादी पहले बहुत खूबसूरत थी, बहुत जवान थी और उनके एक पति भी था, लेकिन ये बातें मुझे विश्वास नहीं दिलाती। माई ग्रैंडफादर्स पोर्ट्रेट, मेरे पिता दादाजी की जो तस्वीर है, hung above the mantel piece, वो अंगीठी के ऊपर टंगी हुई है, इन द ड्राइंग रूम, जो कि अतिथि गृह है उसमें, जैसा कि आप फोटो में देख पा रहे हैं। अतिथि गृह जो था कमरा, उसके एक अंगीठी थी जहां पर आग जलाई जाती थी। उस अंगीठी वाले स्थान के ऊपर दादा की क्या टंगी हुई है, तस्वीर। He wore a big turban, और दादाजी ने उस तस्वीर में एक बहुत बड़ा साफा लगा रखा है, एंड लूज फिटिंग क्लॉथ्स, और ढीले ढाले उन्होंने कपड़े पहन रखे हैं। ये दादाजी के परिवेश या परिदृश्य के बारे में आपको बताया जा रहा है। हिज लॉन्ग वाइट बियर्ड, और उनके एक लंबी सी और सफ़ेद रंग की दाढ़ी है, covered the best part of his chest, उस दाढ़ी ने उनके ज़्यादातर छाती को क्या कर रखा है, ढक रखा है। And he looked at least, और वो कम से कम लग रहे हैं ए हंड्रेड ईयर्स ओल्ड, लगभग सौ वर्ष बूढ़े। तो दादाजी ने एक साफा पहन रखा है, ढीले ढाले कपड़े पहन रखे हैं, एक लंबी सी दाढ़ी है, और उस स्थिति में वो लगभग सौ वर्ष बूढ़े क्या हो रहे हैं, लग रहे हैं।
He did not look, वो न-, नज़र नहीं आ रहे थे, the sort of person, ऐसे एक व्यक्ति के समान, who would have a wife, जिनके कोई पत्नी हो और चिल्ड्रन या फिर बच्चे। तो दादाजी ऐसे नहीं लग रहे थे जैसे कि उनके कोई पत्नी हो या फिर बच्चे हों, तो फिर कैसे नज़र आ रहे थे? ही लुक्ड एज if, अरे वो तो ऐसे नज़र आ रहे थे, he could only have lots and lots of grandchildren, जैसे कि उनके तो बहुत और बहुत सारे केवल पोती पोते या नाती पोते हों। तो वो जो लेखक के दादाजी हैं वो तस्वीर में इतने बूढ़े लग रहे हैं कि ऐसा जान पड़ता है जैसे उनके बेटे न होकर बहुत सारे पोते पोतियाँ होंगी, मतलब उनकी आयु बहुत ज़्यादा क्या की जा रही है, प्रदर्शित की जा रही है। As for my grandmother, जैसा कि मेरी दादी के बारे में बात करें, बीइंग यंग एंड प्रेटी, जो कभी ऐसा कहा जाता है सुंदर थी और जवान थी, the thought, इस विचार को सोचकर, वाज ऑलमोस्ट रिवोल्टिंग, मुझे विरोधाभास महसूस होता है या फिर मेरे मस्तिष्क में हलचल पैदा हो जाती है। तो लेखक को जब भी पता, कोई कहता है कि तुम्हारी दादी बहुत सुंदर और जवान थी, लेखक को उनकी बातों पर विश्वास नहीं होता। सी ऑफन टोल्ड अस, और दादी अक्सर हमें बताया करती थी, the games, उन खेलों के बारे में, सी यूज टू प्ले, जिनको वो खेला करती थी एज ए चाइल्ड, एक बच्ची के रूप में या छोटी बच्ची के रूप में। तो जब दादी छोटी थी तो वो कौन-कौन से खेल की गल्ला करती थी, वो अपने पोते को खुशवंत सिंह को ये बातें बताया करती थी। That seemed quite absurd, और ये मुझे बहुत ही बेहुदा सा लगता था, एंड अनडिग्निफाइड, और साथ में ये मुझे अपरिष्कृत भी लगता था, उतना सम्मानजनक भी नहीं लगता था। ऑन हर पार्ट, जब मैं दादी के बारे में ऐसी बात करूं, एंड we treated it, और दादी की बातों को हम हमेशा मानते थे, like the fables of prophets, उन साधु संतों की बातों या फिर उनके उपदेशों के समान, पैगंबरों की पौराणिक कथाओं के समान, she used to tell us, जो वो हमें क्या क्या करती थी, सुनाया करती थी। तो दादी लेखक को जब भी कोई पुराने ज़माने की कहानियाँ या बातें बताया करती थी तो लेखक को हमेशा ऐसा ही लगता था जैसे दादी उपदेश दे रही है और उनकी कही हुई बात कभी भी क्या नहीं हो सकती, जैसे सच नहीं हो सकती। वो अक्सर अपने पोते से उन खेलों के बारे में बात करती थी जो दादी बचपन में खेला करती थी। शी हैड ऑलवेज बीन, दादी हमेशा रही, हमेशा ही रही थी, शॉर्ट, थोड़ी छोटी, एंड फैट, थोड़ी मोटी, एंड स्लाइटली बेंट, और उनकी जो कमर है वो थोड़ी बहुत झुकी हुई भी थी। तो दादी छोटी थी, थोड़ी मोटी थी और हल्की सी उनकी कमर भी झुकी हुई थी। हर फेस, और दादी का जो चेहरा था, was criss cross of wrinkles, वो एक तरह से चौखानों में बटा हुआ था, किनके कारण? अ, झुर्रियों के कारण। Running from everywhere to everywhere, जो उनके चेहरे पर हर जगह से शुरू होकर हर जगह तक क्या थी, फैली हुई थी। कहने का तात्पर्य दादी का चेहरा बहुत ज़्यादा झुर्रियों से युक्त था।
नो, नहीं, we were certain, हम ये निश्चित थे, शी हैड ऑलवेज बीन, कि वो ऐसी ही हमेशा रही थी, as we had known her, जैसा हमने उसे क्या किया है, जाना है। लेखक कहता है कि वो कभी जवान रही या नहीं रही हमें नहीं पता, लेकिन हमें तो ये पता है कि दादी आज भी वैसी ही है जैसी वो पहले थी, जब, जब से मैं उन्हें क्या करता आया हूँ, देखता आया हूँ। कैसी देखता आया है वो? ओल्ड, हमेशा उसने अपनी दादी को बूढ़ा देखा है, सो टेरिबली ओल्ड, इतनी भयंकर रूप से बूढ़ी देखा है, that she could not have grown older, कि वो कभी इससे ज़्यादा तो बूढ़ी हो ही नहीं पाई। And had stayed at the same age, और वो उसी आयु में रुकी हुई है फॉर ट्वेंटी ईयर्स, पिछले बीस सालों से। लेखक उसे पिछले बीस सालों से देख रहा है, उसकी दादी उसी आयु में है, वैसी ही बूढ़ी वो नजर आ रही है, उसमें और बुढ़ापा जैसे अब नहीं आ सकता। इसका तात्पर्य वो बुढ़ापे की एक उच्च स्थिति या चरम स्तर पर क्या हो चुकी है, पहुंच चुकी है। She could never have been pretty, वो कभी भी, हम मुझे लगता है कि कभी सुंदर नहीं हो सकती थी, बट लेकिन she was always very beautiful, लेकिन मेरी दादी हमेशा ही कैसी थी, सुंदर। लोग कहते हैं सुंदर थी, मुझे यकीन नहीं होता है, लेकिन फिर भी मेरी दादी सुंदर थी, अच्छी थी। She hobbled about the house, वो उस घर में अक्सर लंगड़ाती हुई चलती रहती थी। इन स्पॉटलेस वाइट, अपनी उस साड़ी में जो बिल्कुल बिना धब्बे से युक्त थी और बिल्कुल साफ सुथरी थी, बिल्कुल सफ़ेद थी। विद वन हैंड, जबकि अपने एक हाथ को रेस्टिंग ऑन हर वेस्ट, अपनी पीठ पर रखती थी, टू बैलेंस हर स्टूप, जिससे कि वो अपनी झुकी हुई कमर को क्या कर सके, सहारा दे सके। एंड अदर, और जो दूसरा हाथ था, टेलिंग द बीड्स, उससे वो मनकों को फिराती थी, ऑफ हर रोजरी, जो उसके किसके थे, माला के। तो दादी का ये परिदृश्य बता रखा है कि उसने हमेशा स्पॉटलेस वाइट, बिल्कुल सफ़ेद रंग की साड़ी पहनी और उसका जो एक हाथ था वो हमेशा उसकी वेस्ट पर रेस्ट करता रहता था, रखा रहता था, जिससे कि उनका जो कमर है झुकी हुई उसको वो संतुलन दे सके। और साथ में दूसरा जो हाथ था वो हमेशा उस माला का जो, माला के जो मोती थे उनको क्या किया करता था, घुमाया करता था। इसका मतलब वो हमेशा माला जपती रहती थी। इसके अलावा हर सिल्वर लॉक्स, उसके जो चांदी जैसे सफ़ेद सफ़ेद बालों की जो लटें थी या फिर चोटियां थी, वर स्कैटर्ड अनटाइडली, वो खुली हुई अवस्था में इधर उधर बिखरी रहती थी। Over her pale puckered face, उसके पीले से और साथ में झुर्रियोंदार चेहरे पर। तो दादी के जो बाल थे वो भी अक्सर बिखरे हुए ही रहते थे। एंड हर लिप्स, और उसके जो होंठ थे, कंस्टेंटली मूड, वो निरंतर रूप से हिलते रहते थे। इन इनऑडिबल प्रेयर, एक ऐसी आवाज़ में, एक ऐसी प्रार्थना में जिसे क्या नहीं किया जा सकता, सुना नहीं जा सकता। इसका तात्पर्य दादी मन ही मन में प्रार्थना किया करती थी, लेकिन उसके होठ फिर भी, फिर भी हिला करते थे।
यस, हाँ, शी वाज ब्यूटीफुल, अरे हाँ हाँ मेरी दादी बहुत सुंदर थी। शी वाज लाइक, वो मेरी दादी तो नज़र आती थी जैसे द वाइट लैंडस्केप, जैसे वो एक सफ़ेद भूदृश्य हो, इन द माउंटेन्स, पर्वतों के अंदर। An expanse of pure white serenity, जैसे कि वो एक सफ़ेद शुद्ध विस्तार की क्या हो शक्ति। ब्रीदिंग पीस, जो अपना जीवन जी रही थी बहुत ही शांति के साथ, एंड कंटेंटमेंट और संतुष्टि के साथ, जैसे उन्हें किसी प्रकार की परवाह करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। तो दादी को एक लैंडस्केप के रूप में बताया, विंटर लैंडस्केप के रूप में, जो कि माउंटेन्स पे है। जब सर्दियाँ आती हैं तो माउंटेन्स पे क्या हो जाती है, बर्फ़ जम जाती है और वहाँ पे केवल सफ़ेद ही सफ़ेद ही क्या होती है, नज़र आती है। तो दादी भी सफ़ेद रंग की साड़ी पहनती थी, इस वजह से उसने, अ, माउंटेन लैंडस्केप से दादी की क्या की है, तुलना की है। और उनके बारे में बताया कि उनका जीवन बिल्कुल शांतिपूर्ण था और वो संतुष्टि के साथ अपना जीवन क्या कर रही थी, गुजार रही थी। माई ग्रैंड मदर, मेरी जो दादी है, एंड आई और मैं खुद, वर गुड फ्रेंड्स, बहुत अच्छे मित्र थे। लेखक और उसकी दादी मित्रतापूर्ण, अच्छा अपना उनका दोनों का व्यवहार था। माई पेरेंट्स, मेरे जो माता पिता थे, लेफ्ट मी, मुझे छोड़ गए थे, विद हर, मेरी दादी के साथ, व्हेन दे वेंट, जब वो चले गए, to live in the city, शहर में रहने के लिए। लेखक के माता पिता जब शहर में चले गए तो वो दादी के पास लेखक को छोड़कर चले गए। वी वर कंस्टेंटली टुगेदर, और लेखक और उसकी दादी उसी समय से क्या कर रहे हैं, निरंतर रूप से साथ साथ रह रहे हैं। She used to wake me up, मेरी दादी मुझे उठाया करती थी, इन द मॉर्निंग, सुबह, एंड गेट मी रेडी, और मुझे तैयार करती थी, फॉर स्कूल, स्कूल जाने के लिए। तो लेखक को दादी जल्दी ही उठा दिया करती थी और स्कूल के लिए तैयार करती थी। She said her morning prayer, और दादी सुबह सुबह की प्रार्थना भी बोलती थी, in a monotonous sing song, एक अरुचिकर गायन की शैली में, वाइल शी बैद्ड मी, जब वो मुझे नहलाया करती थी, एंड ड्रेस्ड मी, और जब मुझे कपड़े पहनाया करती थी, इन द होप, इस आशा में, दैट आई वुड लिसन, कि मैं उस दादी की प्रार्थना को सुनूँगा, and get to know it by heart, और उसे दिल से क्या कर लूँगा, याद कर लूँगा। तो लेखक को वो सुबह उठाया करती थी, उसे नहलाती थी, तैयार करती थी। उस समय दादी एक धीमी धीमी आवाज़ में प्रार्थना भी गाया करती थी। वो प्रार्थना लेखक को अरुचिकर लगती थी, लेकिन फिर भी दादी गाती थी, क्योंकि दादी को ऐसा लगता था कि शायद उसका पोता उसकी प्रार्थना को क्या कर ले, मन से याद कर ले। अब लेखक कहना चाह रहा है, आई लिसन्ड, मैंने भी अपनी दादी की उस प्रा-, उन प्रार्थनाओं को हमेशा सुना, because I loved her voice, क्योंकि मुझे उस दादी की जो आवाज़ थी, बोलने की जो शैली थी, गाने की जो कला थी, वो मुझे बहुत पसंद थी। But never bothered to learn it, लेकिन मैंने उन प्रार्थनाओं को कभी भी सीखने का, सीखने की दिक्कत नहीं ली, मतलब उन प्रार्थनाओं को कभी भी लेखक ने नहीं सीखा।
Then तब सी वुड फैच, तब वो मुझे तैयार करके लेकर आती, माई वुडन स्लेट, मेरी लकड़ी की पाटी, which she had already washed, जिसको वो पहले से ही धो देती थी, and plastered with yellow chalk, और उसके ऊपर पीली चौक से एक रंग कर देती थी, ए टाइनी, और साथ में लेकर आती एक छोटी सी अर्दन इंक पॉट, एक मिट्टी से बनी हुई स्याही की दवात, एंड रेड पेन, और साथ में एक रेड पेन भी लाती, लाल पेन भी लाती, कलम भी लाती, and tie them all in a bundle, और उन तीनों चीज़ों को वो बंडल में बांध देती, एंड हैंड टू मी, और मुझे क्या कर देती, वो हाथ में संभला देती। तो सुबह सुबह स्कूल जाते समय दादी उसे एक तो एक तो क्या करती थी, एक वुडन स्लेट देती थी, लकड़ी की पाटी, और एक अर्दन इंकपोट देती थी, एक मिट्टी से बनी स्याही की दवात, और साथ में एक रेड पेन उस लेखक को बांध कर एक बंडल में क्या कर देती थी, लेखक को दे देती थी। इसके अलावा आफ्टर ए ब्रेकफास्ट, जब हम जब मैं ब्रेकफास्ट कर लेता था, सुबह का नाश्ता, अब ब्रेकफास्ट में क्या खाता था, ऑफ थिक स्टेल चपाती, एक मोटी और बासी रोटी, बासी रोटी का तात्पर्य रात की रोटी हो सकती है वो, विद ए लिटिल बटर, और उस रोटी पर थोड़ा बहुत दही, मक्खन लगा होता था, घी लगा होता था, एंड शुगर, और उसके ऊपर स्प्रेड ऑन इट, उस रोटी के ऊपर जो चीनी है वो भी थोड़ी बहुत लगाई होती थी या फिर डाली होती थी। तो लेखक सुबह सुबह नाश्ते के रूप में एक बासी और मोटी रोटी प्राप्त करता था जिसके ऊपर थोड़ा घी होता था और कुछ शुगर या चीनी भी होती थी। We went to school, और ऐसा करने के बाद में, मेरे नाश्ता करने के बाद में हम स्कूल चले जाया करते थे। She carried several stale chapatis, और वो कई बासी रोटियां भी लेकर जाती थी, विद हर, अपने साथ, फॉर द विलेज डॉग्स, गांव के कुत्तों के लिए। और गांव के कुत्तों को रोटी देने के लिए वो कई बार मेरे साथ बासी रोटियां भी साथ में लेकर जाती थी। ये दादी की कुछ आदतें आपको लेखक बता रहे हैं। माई ग्रैंड मदर, मेरी जो दादी माँ है, ऑलवेज वेंट टू स्कूल, हमेशा ही स्कूल जाती थी, विद मी, मेरे साथ, बिकॉज, क्योंकि the school was attached to the temple, क्योंकि जो स्कूल था वो बिल्कुल पास में था किसके, टेम्पल के, मंदिर के। तो लेखक और दादी हमेशा ही स्कूल साथ जाया करते थे क्योंकि जहाँ पे उसकी स्कूल थी उसके पास में ही उसका क्या था, मंदिर था। द प्रीस्ट, और उस मंदिर का जो पुजारी था, टॉट अस, वो हमें सिखाया करता था, द अल्फ़ाबेट, वो वर्णमाला, क ख ग घ ग जिसे आप कहते हैं, एंड द मॉर्निंग प्रेयर, और सुबह की प्रार्थनाएं भी हमें सिखाया करता था। तो पुजारी बालकों को, बच्चों को वर्णमाला सिखाता था और सुबह सुबह की प्रार्थनाएं सिखाया करता था। वाइल द चिल्ड्रन, जबकि जो बच्चे हैं, सेट इन रोज, कतारों में बैठ जाते थे, लाइनों में, on either side of the veranda, बरामदे के दोनों तरफ, सिंगिंग द अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट को गाते हुए, और द प्रेयर या फिर उस प्रार्थना को इन कोरस, समूह गान में। बच्चे एक साथ सारे बैठ जाते थे, प्रार्थना गाते थे और साथ में अल्फ़ाबेट जो वर्णमाला है उसको भी गाकर याद करते थे।
My grand mother मेरी जो दादी माँ है, सेट इनसाइड अंदर बैठ जाया करती थी, रीडिंग द स्क्रिप्चर्स और अंदर बैठकर मंदिर के उन धार्मिक ग्रंथों को पढ़ा करती थी। तो बच्चा तो इधर वर्णमाला वगैरह पढ़ता है और दादी क्या करती है, उस मंदिर में जाकर स्क्रिप्चर्स को क्या करती है, धर्म ग्रंथों को पढ़ने लग जाती है। When we had both finished, जब हम दोनों का ही पढ़ाई का काम पूरा हो जाता, we would walk back together, तब हम दोनों ही घर की तरफ दोनों साथ साथ क्या हो जाते, चले आते। This time, और उस समय वापस आते समय, द विलेज डॉग्स, वो जो गांव के कुत्ते थे, वुड मीट अस, वो हमें मिल जाते थे, एट द टेम्पल डोर, उस मंदिर के सामने। वापस आते टाइम मंदिर के सामने वो कुत्ते उन्हें नजर आते। दे फॉलोड अस, और वो कुत्ते मेरा और मेरी दादी का पीछा करते, टू our home, हमारे घर तक, ग्राउलिंग, गुर्राते हुए, and fighting with each other, और एक दूसरे से लड़ते हुए, फॉर द चपातीज, उन चपातियों के लिए, वी थ्रू टू देम, जो हम उनको खाने के लिए क्या करते थे, देते थे। तो दादी उन कुत्तों को खाना देती थी रोटी के रूप में, तो कुत्ते एक दूसरे से उन रोटियों को लेने के लिए एक दूसरे पर गुर्राते और क्या करते, लड़ाई करते रहते थे, फाइट करते रहते थे। When my parents, जब मेरे माता पिता, वर कंफर्टेबली सेटल्ड, जब आराम से व्यवस्थित हो गए, इन सिटी, शहर में, दे सेंट फॉर अस, उन्होंने हमें क्या कर लिया, शहर में बुला लिया। तो पहले तो दादी और लेखक गांव में ही रहता था, लेकिन जब लेखक के माता पिता सेटल हो गए अच्छी तरह से शहर में, तो उन माता पिता ने दादी और लेखक को क्या कर लिया, शहर में बुला लिया। That was a turning point, ये एक बहुत ही निर्णायक मोड़ रहा इन आवर फ्रेंडशिप, हमारी मित्रता में। दादी और लेखक की मित्रता में यह एक बहुत ही निर्णायक बिंदु था। ऑल्दो, हालांकि, we shared the same room, हालांकि अब भी हम एक ही कमरे में रहते थे। My grandmother no longer came, लेकिन अब मेरी दादी माँ नहीं आती थी, टू स्कूल, स्कूल में, विद मी, मेरे साथ। पहले तो गांव में लेखक दादी के साथ ही स्कूल जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। फिर अब क्या परिवर्तन आया है देखते हैं। आई यूज टू गो, क्योंकि मैं अब जाया करता था, टू एन English स्कूल, एक अंग्रेजी स्कूल में, in a motor bus, motor bus में बैठकर। पहले गांव में तो पैदल जाते थे, अब वो मोटर बस में बैठकर जाकर English स्कूल में क्या करता है, पढ़ता है। देयर वर नो डॉग्स, शहर में कुत्ते भी नहीं थे, इन द स्ट्रीट, उन गलियों में। And she took to feeding, इस वजह से दादी ने अपना लिया खाना खिलाना, स्पैरोज, चिड़ियाओं को, इन द कोर्टयार्ड, उस आंगन में, ऑफ our city house, जो हमारे शहर के घर का था। गांव में वो कुत्तों को खाना खिलाया करती थी, शहर में कुत्ते नहीं थे, तो दादी ने घर के आंगन में चिड़ियाओं को खाना खिलाना क्या कर दिया, शुरू कर दिया। मतलब दादी अपने परोपकार के कार्य को क्या नहीं कर रही है, छोड़ नहीं रही है।
As the years rolled by, जैसे जैसे समय बीतने लगा, we saw less of each other, हम एक दूसरे से बहुत कम मिलने लगे। फॉर सम टाइम, कई समय तो she continued to wake me up, हालांकि कई समय तक तो उसने मुझे उठाना जारी रखा, and get me ready for school, और मुझे स्कूल जाने के लिए तैयार भी वो करती रही। लेखक कहते हैं कि शहर में जाने के बाद कई समय तक तो दादी मुझे उठाती रही, स्कूल में जाने के लिए क्या करती रही, तैयार भी करती रही। When I came back, और जब मैं स्कूल से वापस आता, she would ask me, वो मुझसे पूछती थी, what the teacher had taught me, कि तुम्हारे अध्यापक ने तुम्हें क्या पढ़ाया। दादी लेखक को स्कूल से आने के बाद में पूछती कि बता आज तेरे टीचर ने तुझे क्या पढ़ाया है। I would tell her English words, और मैं कहता दादी से कि उसने मुझे अंग्रेजी के कुछ शब्द पढ़ाए, एंड लिटिल थिंग्स, और कुछ और बातें भी छोटी-छोटी बताई, ऑफ वेस्टर्न साइंस, जो कि पश्चिमी विज्ञान की थी, एंड लर्निंग, और शिक्षा की थी। और क्या पढ़ाया? द लॉ ऑफ ग्रेविटी, मेरे अध्यापक ने मुझे पढ़ाया कि गुरुत्वाकर्षण का नियम क्या होता है। एंड आर्किमिडीज प्रिंसिपल, आर्किमिडीज का प्रिंसिपल भी बताया, सिद्धांत भी बताया, the world being round ETC, और यह भी बताया कि पृथ्वी क्या है, अपने आप में गोल है, इत्यादि कई प्रकार की चीज़ें लेखक को बताई गई स्कूल में। वो इन पढ़ाई की बातों को आकर दादी को क्या किया करता था, बताया करता था। जब दादी उसे क्या किया करती थी, ऐसा पूछती थी, जिनमें क्या क्या था, कहा कि ग्रेविटी का नियम क्या होता है ये बताया, आर्किमिडीज प्रिंसिपल बताया कि वर्ल्ड बीइंग राउंड, कि संसार कैसा है या पृथ्वी कैसी है, गोल। दिस मेड हर अनहैप्पी, लेकिन ऐसी बातों को सुनकर मेरी दादी क्या हो जाती थी, दुखी हो जाती थी। She could not help me, क्योंकि दादी अब मेरी सहायता नहीं कर पाती थी, विद my lessons, मेरे पाठों में। जब हिंदी वगैरह की बात पढ़ाने की आती थी तो दादी कुछ ना कुछ उसे बता दिया करती थी, लेकिन अब जब सारी शिक्षा अंग्रेजी में हो रही है तो दादी उसकी सहायता नहीं कर पा रही है। शी डिड नॉट बिलीव, क्योंकि दादी को विश्वास नहीं था, इन द थिंग्स, इन चीज़ों में, they taught at the school, English school, जो अंग्रेजी स्कूल में पढ़ाई जाती थी। दादी को अंग्रेजी स्कूल में पढ़ाई जाने वाली बातों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं था। एंड वाज डिस्ट्रेस्ड, और वो हमेशा तनाव में रहती थी, दुखी रहती थी। There was no teaching about God, कि तुम्हारे स्कूल में भगवान के बारे में कुछ भी नहीं पढ़ाया जाता है, एंड स्क्रिप्चर्स, और धर्म ग्रंथों के बारे में कुछ भी पढ़ाया नहीं जाता। तो दादी उसे कहती थी कि मुझे ये चिंता है कि तुम्हें भगवान और ईश्वर और उसके सिद्धांतों के बारे में या ग्रंथों के बारे में कुछ भी नहीं पढ़ाया जाता है। इस विषय को देखकर दादी हमेशा चिंतित रहा करती थी।
वन डे, एक दिन, आई अनाउंस्ड, मैंने ये घोषणा कर दी, बता दिया घर पे, that we were being given music lessons, कि हमें क्या किया जाएगा, संगीत सिखाया जाएगा। तो एक दिन स्कूल में कहा गया कि आपको कल से संगीत सिखाएंगे, तो ये बात लेखक ने जाकर किसको बता दी, दादी को। शी वाज डिस्टर्ब्ड, जो दादी थी वो ऐसा सुनकर क्या हो गई, बहुत ज़्यादा मुसीबत में आ गई, या वो क्या हो गई, बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। टू हर, उसके लिए म्यूज़िक हैड ल्यूड एसोसिएशंस, उसके लिए जो म्यूज़िक है वो एक निम्न स्तरीय क्या रखता है, संबंध रखता है। इट वाज द मोनोपोली, क्योंकि ये एकाधिकार था, ऑफ हार्लट्स, वेश्याओं का, एंड बेगर्स, और भिखारियों का, and not meant for gentle folk, और इस संगीत का सामान्य लोगों से, सज्जन लोगों से, सम्माननीय लोगों से क्या नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। दादी कहती है कि जो, आ, म्यूज़िक है उसका संबंध वेश्याओं से है और साथ में भिखारियों से है, और जो सामान्य समझदार लोग हैं, सम्माननीय लोग हैं, उनका इस संगीत से कोई लेना देना नहीं है। सी सेड, उसने कहा, नथिंग, उसने कुछ भी नहीं कहा, बट हर साइलेंस, लेकिन वो चुप रही, मींट, और उसका मतलब ये था डिसअप्रूवल, कि उसने इस शिक्षा को लेने के लिए क्या कर दी है, असहमति दे दी है। तो दादी चुप थी, उसने हालांकि मना नहीं किया, लेकिन उसकी चुप्पी का मतलब यही रहा कि यही रहा कि वो क्या नहीं कर रही है, लेखक को संगीत सीखने की अनुमति नहीं दे रही है। She rarely talked to me after that, इस घटना के बाद में लेखक से दादी ने बात करना बहुत क्या कर दिया, कम। कहने का तात्पर्य, जब भगवान और ग्रंथों के बारे में जब पढ़ाया नहीं गया तो लेखक की जो दादी है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई और उसने उस समय से लेखक से बात करना लगभग क्या कर दिया, बंद कर दिया। तो ये आपके इस लेसन का फर्स्ट पार्ट है। आशा करते हैं आपको अच्छा लगा है। फिर मिलते हैं इसके सेकंड पार्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।